स्टेप मदर और स्टेप सन के बीच में अफेर हो जाता है बर अचानक से फादर की डेथ होके इसके बीचे को ने या आज की हमारी मुवी की मिस्टरी है हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको विकेड माइंड्स ये 2003 की एक ठ्रिलर मुवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ इसमें बहुत सारे ट्विस्ट अंटर्स आते हैं और एंडिंग भी ट्विस्टेड है तो अंतक इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रूर कर दीजिए अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और इलडगा अपनी जान बजा कर घर से भागता हम देख सकते हैं यह भागते भागते एक लिफ तक आ गया अब इसके बाद यही हमें स्टोरी बताना स्टार्ट करता है वो गहता है जब लाइफ इस पॉइंट पर आ जाती है तो हम किसी पर भी ट्रस्ट नहीं कर सकते हैं हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम होल्डन इस सब कुछ चीजे पुलिस को बता रहा है फ्लाइश बैक में हमारे मूवी स्टार्ट होती है वो अभी अभी हारवर से अपनी एजुकेशन कम्लीट करकर फिर से घर आ रहा था बच्पन में उसके फादर उसकी मदर को छोड़ कर चले गए थे बाद में उसकी मदर की डेथ हो गई वो अकेला ही रहता है पर फादर ने उसे वैकेशन के लिए बुला लिया उसके फादर हमेशा बीजी रहते है पर फिर भी इनकी रिलेशन्शिप को एक चांस वो देना चाता था वो घर पर आया अपनी मेर से मिला जो बच्पन में उसका खैल रखती थी एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश थे होलडन फिर अपने फादर को ढूंटे वे उनकी बेटरूम में गया वहाँ पर लाना बात ले रही थी उसके फादर लगा तो डोरो बन कर लेता है तब उसके फादर आया उसे देखकर बहुत खुश थे है ये दोनों इतने दिनों बाद मिले पर फिर भी फादर होलडन को जादा बैसे खर्च करने के लिए टोकते है फादर बहुत ही खुश थे है क्योंकि उनकी लाइफ में अब लाना है लाना ने उन्हें होलडन से इंट्रडूस करवाया वो कहते है ये मेरे वाइफ है इस बात से हो सप्राइज था पर फादर लाना के साथ खुश है आज राज आक्शन और पार्टी थे फादर जरा बेजी हो गए तो लाना और होलडन बात करते है इनका मिलना जरा इंबरेसिंग था तो लाना कहती है जादा वरी मत करों उसने मजाग लेता हुआ का तुम तो बहुत हैंसम हो तुमारी गल्फरेंड होगी ओलन गहता है उसने मुझे धोका दिया था लाना फिर कहती है तुम बहुत अच्छी गल्फरेंड मिलेगी वरी मत करना उसकी एक फ्रेंड है उससे उसे मिलवा देती है इस फ्रेंड का नाम था इसका मतलब है फादर को लगता है कि लाना सिर्फ पैसों के लिए उनके साथ है यह सब बाते कर रहे थे तो इनके साथ फादर का लॉयर हैरी भी था हैरी और लाना को कमफ़ेडबली बात करता देखकर फादर जेलस हो गए लाना उसे समझाती है कि ऐसा कुछ भी नहीं होलन नहीं देखता है उसे लगता है कि जिस तरीके से उसके फादर उसकी मदर को मारते थे लाना को भी उसी तरीके से अब्यूस करते है इसके बारे में उसने लाना से बात की पर लाना कहती है कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आज करदे फादर होल्डन के साथ स्पेंट करना चाते थे अपनी न्यू कार वो उसे दिखाते है होल्डन को एक आर बहुत पसंद आई थी पर फादर अपनी कार को उसे टच भी नहीं करने देते है इसके बाद दोनों फादर के ओफिस में आये पूरा डेस पेंट करने वाले थे पर जाने से कुछ काम आ जाता होल्डन अक्यलाई घर पर आ किया लाना बुश्तिक इतने जल्दी क्यों आक है लाना उसे हैती है तुम्हारे फादर के साथ आज रात मेरा डिनर था वो भी उसने कैंसल कर दिया वो गहती है क्यों न हम दोनों हैंगाउट करे इसके बाद लाना ने उसी गाड़ी को गरा से बाहर निकाल लिया होल्डन डर रहा था पर फिर वियों कहती है तुम्हारे फादर को में कंट्रोल कर सकती हो ये दोनों फिरी टाउन में एक बार में आए पर बार बन था पर लाना इसके ओनर को जानती है चावी ढोन कर ये अंदर घुश गए ड्रींस करते हुए एक दुसरे के बारे में जानते है लाना छोटे से टाउन से आती है उसकी बच्चपन और उसकी लाइफ ये बहुत ही हाट थी होल्डन के फादर कितने अजीब है इसके बारे में भी उन्होंने बात की ये दोनों ड्रंग थे तो आज रात इंटीमेट हो जाते है रात में जब फादर को बता जला कि लाना ने उनकी गाड़ी ली थी तो बहुत ही गुसा होके अगली सुबा लाना के बोड़ी पर मारने की निशार ये होल्डन नोटिस करता है ब्रेकफास्ट की बग फादर ने उनकी मेड को उसका बड़े था इसके लिए अच्छा सा हॉलिडे प्लान दिया वैसे लोग फादर को फिगर आउट नहीं कर पाते कभी-कभी बहुत ही अच्छी चीज़ेों करते हैं तो कभी बहुत ही घटिया इसके बाद उन्होंने होल्डन को बासकेट बॉल खेलने के लिए इनवाइट किया होल्डन जीत रहा था तभी उसके पेट में उसे पंच करते है कहते हैं कभी भी मेरे कार को हाथ मत लगाना राद में जब फादर डिप स्लिप में थे तो लाना और होल्डन फिर से मिले लाना उससे यहती है कि हमने जोबी किया एक गलती थी इसे भूल जाना ये ट्राय तो करना चाते है पर हमने आपको रोक नहीं पाते है फिर से इंटिमेट हो गए रात में फादर की नीन खुली तो होल्डन की रूम ने आते है लाना बहुती डर गई थी वह ही पर छुब गई फादर ने आज जोबी किया था इसके लिए उन्होंने होल्डन को सौरी कहा जब भी फादर घर से चले जाते थे तो लाना और होल्डन इंटिमेट होते है एक दिन लाना होल्डन से गयती है हम दोनों के फादर बहुती खटिया थे बच्पन में लाना के फादर उसे अब्यूस क्या करते थे जैसे उसके सिस्टर बड़ी हुई वैसे उसे भी अब्यूस कर सकते थे तो एक दिन Lana ने उन्हें बहुत ड्रंक कर दिया उसके फादर को मगरमर्ज की शिकार करने की आदत थी वो उसी ड्रंक हलत में बोड़ पर शिकार करने के लेके उनका बालंस गया और मगरमर्ज ने उन्हें निकल लिया हमने प्रिवेसली देखा था कि लाना ने होल्डन को निकोल से इंट्रोडूस करवाय था उसी के साथ डेट के लिए निकोल उनके घर पर आई हुई थी ये देखकर लाना को बहुत ही जेलस रखता है ये सब बाते कर रहे थे तो फादर होल्डन के एजुकेशन के बारे में बताते है निकोल ने उसका फ्यूचर प्लान उससे पूछा तो होल्डन गयता है मुझे आर्किटेक्चर में बहुत इंट्रेस्ट है फादर कोई बात सही नहीं लगी गयता है इससे तुम्हारा कुछ भी लाइफ में होगा नहीं कल से तुम मेरे साथ काम करना थोड़ी येर्स में तुम मिलिनेर बन जाओगे होल्डन निकोल के साथ टेट पर जाकर डारेक्ली घर आ जाता है उनके बीच में कुछ भी हुआ नहीं था होल्डन आज अपने फादर की वज़े से गुश्सा है घर पर वो लाना से मिला उसे गयता है वो हमेशा मेरी लाइफ मैनुपलेट करते रहेंगे उसे यहाँ से निकल जाना है लाना कहती है मुझे भी तुम्हारे साथ रहना है उसे प्यार करने लग गई थी अगली दिन होल्डन और उसके फादर यह शिकार की ले गए शिकार करते वक्त उसके फादर सरकल ले रहे थे होल्डन के पास आज ऑपोर्चुनेटी है वह अगर चाहे तो अपने फादर को मार सकता है उसने एम तो किया पर अपना माइंड वो चेंज कर देता है घर आकर उसने अपने फादर के लिए मिलशिक बना है फादर अपने मैरेज की फोटोस देखते है कहते हैं यह उस दिन में बहुत ही खुश था पर आज कल उसे लाना पर शक है उन्हें लगता है कि शायद लाना के किसी के साथ अफेर चल रहा है इस बात से होल्डर नर्वस हो गया फादर ने कहा कि मुझे जल से जल कुछ ना कुछ तो पता चल जाएगा होल्डर डर शुका था तो लाना को मिलने के लिए एक मौटेल में बुलाता है उसने कहा कि फादरों को शक चला गया है उनके बीज में जो भी है एक कंटिन्यू हो नहीं सकता होल्डर अब इस टाउन से दूर जाने वाला था लाना कहती कि मुझे भी तुमारे साथ लेकर चलो आज ये दोनों यही पर आखरी बार इंटिमेट होके होल्डर को नीन आके उसके आग खुले तो रात हो चुकी है वो जब इस मॉर्डर से जा रहा था तो डेस पर भी कोई भी नहीं जाते जाते उसे एक बेगर मिला उस बेगर ने उसे टाइम और कुछ पैसे मांगे होल्डर ने उसे हंडेड डॉलर्स दे दिये इसके बाद वो घर पर आकर अपने लिए ड्रिंक वेगरा बनाता है उसने हॉल में देखा तो शौक था क्योंकि उसके फादर का मर्डर हो चुका है पुलिस बुलवाई गई उन्होंने देखा कि उसके फादर पर बहुत सारी इंजूरीस है वो होल्डन से और लाना से क्वेशन्स करते है पुलिस ने बुझा कि तुम कहा थे होल्डन कहता है कि मैं मूवी देखा था लाना का कही भी अता पता नहीं था वो लेट 11 बजे घर बर पोच्छती है पुलिस उसे बुझते हैं तुम कहा थी लाना ने कहा मैं मेरी फ्रेंड निकोल के साथ डिनर कर रही थी रात में होल्डन लाना के रूम में आता है तो बहुत सारे पैसे लेकर रात में कहीं जा रही थी होल्डन ने पूझा कि ये क्या है लाना कहती है हम दोनों जब इंटिमेट हुए थे तो मेरी फ्रेंड निकोल ने हमें देख लिया था उसके पास हमारा विडियो टेप है अगर ये टेप पुलिस को मिल जाता है तो इन दोनों पर ही शग आएगा तो इसी वज़े से निकोल उन्हें ब्लैक मिल कर रही थी यही पैसे दिने के लिए लाना जा रही थी सारी चीजों की वज़े से होल्डन बहुत ही डिस्टरब है अपने फादर का फ्यूनरल चल रहा था तब ही होल्डन को लाना से बात करनी थी सब के सामने उसके साथ बात नहीं कर सकती है तो होल्डन ने उसका हाथ पकड़ लिया होल्डन के फादर के लॉयर हैरी ने ये सब देखा और होल्डन को कुछ भी गलत करने से रोक लिया फादर का लॉयर जिसका नाम हैरी ये होल्डन से गहता है तुम्हारे फादर के बाद सब कुछ था सिर्व जवानी नहीं शायद यही चीज वो लाना के साथ ढूंड रहे थे पुलीस को लगता है जिसने तुम्हारे फाइदर का मर्डर किया वो बहुत स्ट्रॉंग होगा लॉयर को लाना पर शक है शायद उसने किसी के हेल्प से ये मर्डर किया लाना अकेली थी तो होल्डन इसी के बारे में उसे कन्फरंड करता है लाना को लग रहा था शायद होल्डन ने मर्डर किया उससे कहती है मैं दुम्हार प्रोटेक्ट करूंगी ये दोनों एक दुसरे पर बिल्यू नहीं करते अब थोड़ा टाइम बीच चुका था शान्द होकर होल्डन और लाना बात करते है होल्डन ने का फादर मेरी मदर को बहुत मारते थे उसे अकिला छोड़ कर चले के जब वो बिमार पड़ी फिर भी उसका हाल बुशने के लिए नहीं आए मैं उन्हें हेट करता था मेरी मदर को अभियूस करने के लिए तुम्हें मारने के लिए लाना कहती कि तुम्हारे फादर ने मुझे कभी भी नहीं मारा होल्डन ने लाना के हाथ पर जो निशान देखे थे इस जिम में वर्क आउट के वज़े से हुए थे इसके बाद लाना निकोल को पैसे देने के लिए जा रही थी होल्डन लाना पर ट्रस नहीं करता तो उसका पीछा करते करते उस साइट तक आ गया होल्डन को देखकर लाना और निकोल यहां से चले जाते है होल्डन को फिर उसके लॉयर ने भुलवाय हुआ था वो कहता है कि उस रात मों मूवी देख रहा था पर लॉयर ने पता किया है कि उस दिन कोई भी शो नहीं हुआ लॉयर को एक टेप भी मिली थी जिसमें लाना और होल्डन यह दोनों इंटिमेट हो रहे थे होल्डन उसे सब कुछ सच बताता है कहता है उस दिन मॉडल में हम लास्ट टा लॉयर कहता है अगर तुम तुमारे फादर के मर्डर के इल्जाम में जेल में चले गए तो लाना को सब कुछ प्रॉपर्टी मिल जाएगी वो तुमें फ्रेम करना चाहती है रात में जब होल्डन घर में अकिला था उसे लगा कि वहां कोई है अपनी फादर की कार हो देख होल्डन सावदान हो गया उसने घर के वाहर लाना को देखा उसके पास गन थी उसे फाइट करकर एक गन ले लेता है लाना कहती कि मैं तो तुमें प्रोटेक्ट करे ही थी मुझे लगा कि घर में कोई है प्लीज मुझ पर बिलिव करो मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो इन स कर लेते हैं पुलीज ने लाना के बारे में इन्वेस्टिकेशन की उन्हें बता चला किसी और कंट्री में चली जा चुकी है। सारा शक उसी पर चला जाता है फिर पुलीस टेशन में कन फेस्ट करने के लिए निकोल पहुँची वो गहती है लाना और मेरा अफेर था उसने मुझे Holden को Blackmail करने के लिए कहा था Blackmail से उन्हें बहुत सारे पैसे मिल सकते थे पर उसके बाद Lana ने Holden के फादर को मार डाला अगर वो उसे मार सकती है तो शार्द मुझे भी मार सकती थी तो इसे वाज़े से Nicole ने उसे Breakup कर लिया उसका Holden का मारने का भी प्लान था उसे As a Suicide वो स्टेज करने वाली थी ये सब बाते सुनने के बाद Holden ने पुलिस से जोबी किया ये कन्फरम हो जाता है Holden को छोड़ देते है उसे अब सारी प्रॉपरिटी मिल चुकी है Holden का Lawyer कहता है तुम्हारे फादर की टॉक्सिकोलोजी रिपोर्ट आए इसे पता चला उनने जहर दिया गया था उन पर वार करने से पहले ही उनकी डेथ हो चुगी थी रात में फिर घर पर Holden Murder weapon को ढून लेता है अंदेरे में से Nicole बहार आए वो Holden के पास आकर उसे किस कर लेती है मतलब सारा कुछ प्लाइन Holden और Nicole का था ये दोनों actual में एक दुसरे को बहुत पहले से जानते थे और डेड ये दोने relationship में थे फिर इन दोनोंने मिलकर Holden के फादर को मार डाला पुलिस को लगता है कि Lana इस country से चली गए पर actual में Nicole ने Lana के कपड़े पहने थे उसका passport लेकर वो अलग country से जाकर फेसे वापस आके Holden ने Nicole से पूछा तुमने Lana के बोड़ी का क्या क्या अब हमें flashback में दिखाए जाता है कि उस रात Holden ने Lana को बहुत इंजोर कर दिया था उसके साथ Nicole भी थी वो Nicole से कहता है जाकर इसके बोड़ी डम करकर आओ Nicole ये काम करने के लिए माननी रही थी पर Holden कहता है तुम्हें प्यार के लिए इस सब चीज़े करनी ही पड़ेगी मैंने भी अपने फादर को मारा Holden के जाने के बाद Nicole ये करनी पाए उसे कलीफ के बास लेकर जाकर वहाँ से नीची गिरा देती है अब ये सब चीज़े उसने Holden को कही तो बहुत ही जादा घुस्सा हो गया था रात में ही ये दोनों कलीफ के बास जाकर उस बोड़ी को ढून रहे थे उन्हें बोड़ी कहीं भी मिल नहीं पाती है वहाँ पर उन्हें लाना का नेकलिस मिला ये अजूम करते हैं ये शायद लाना की पानी में गिर कर डेथ हो गई Holden रिलाक्स हो जाता है मर्डर वेपन पर उसने अल्डरी लाना की फिंगर पिंट ले लिये थे वो पुलिस को कॉल कर गर इस मर्डर वेपन के बारे में बताता है तब ही अचानक से घर के लाइट चले गए लाना बाहर निकल कर Holden को शूट करती है उस क्लिफ से नीजे गिरकर वो बहुत ही इंजोड थी वो गहती कि मैं तुमसे प्यार करती थी तुम्हें सब कर कैसे सकते हो Holden कहता है हम दोनों मैंसे कोई भी इनोसेंट नहीं तुम भी मेरे साथ इंटिमेट हुई थी मेरे फादर के साथ सिर्फ पैसो के लिए थी लाना ने पुछा या कभी दुमने मुझसे प्यार किया था Holden कहता है कि नहीं अब लाना उसे मारने वाली थी तो भी वो घर से बाहर निकल जाता है भागते भागते फिर से उसी क्लिफ तक पहुँच गया अब लाना उसे मार ही डालती तो भी पुलिस Holden के घर पर पहुँच गये थे वो लाना को शूट कर देते अभी भी सब को लगता है कि लाना नहीं सब कुछ किया फाइनली Holden को अपने फादर के सारे पैसे मिल चुके है अपनी गल्फरेंड को लेकर वो हैकेशन पर जाता हूँ हम देख सकते है वो हमसे कहता है इस वर्ड में जीना बहुत ही डिफिकल्ट है मुझे मेरे सर्वाइवल के लिए जो सही लगा वह ही मैंने किया उसे कुछ भी पच्चता हूँ नहीं उसे लगता है उसकी जनरेशन ही इसी तरीके से है उन्हें कुछ भी फरक नहीं बढ़ता यहीं मुवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा यह बहुत सारी मुवी इस लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस चानलों के सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निमूई के साथ तब तक लिए तैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया